एक बहुत अच्छी आउशद अपनी स्वेंपात घर में हैं, उसका नाम है नमक, बहुत अच्छी आउशद, ये नमक क्या कामने आठा है? जिसको भी ब्लेट प्रेशर कम हो गया हूँ, लो भी पी, उसकी सबसे अच्छी आउशद है नमक, क्या करना है इसको? पानी में मिला कि पीना जिनको भी लो ब्लग प्रेशर की शिकायत है उनको नमक पानी में मिला के पीना सबसे अच्छे आउशा है कितना नमक और कितना पानी एक गिलास पानी में आदा चमज नमक मिला सकते हैं या आदे चमज से थोड़ा कम उत्मा अगर नियमित रूप से पीएंगे तो ल यही नमक हाई ब्लग प्रेशर को भी ठीक करता है लेकिन वो कैसे ठीक करता है हाई ब्लग प्रेशर की जिनको बीमारी है उनको नमक मिला के पानी में इस्नान करना पानी से नमक पानी से इस्नान करना है हाई बीपी जिनको है उनको नमक पानी से इस्नान करना है एक बाल्ट करने के पानी कि पर शोड़ कर पूरे शारीर पर डालें और इसको पोचने का नहीं नमक लगा है तो लगा रहने दीजिए कपड़े पहल लीजिए और कभी भी साबुन मत लगाई है तो आपको हाई ब्लड प्रेशर 15 से 20 दिन में ही ठीप हो जाए नमक पानी से इस्लाम करें हाँ बहुत अच्छा सवाल आपको पूछा कौन सा नमक सबसे अच्छा जो नमक आता है वो सेधा नमक सबसे अच्छा दूसरे नमबर पर जो नमक आता है काला नमक और तीसरे नमर पर नमक आता है वो क्रिस्टल फॉर्म का नमक पाउडर नहीं है वो जो छोटे-छोटे डेले में आता है न क्रिस्टल वो नमक यह जो पाउडर वाला नमक आजकल बाजार में आ रहा है आयो डी नियुक यह तो बहुत ही खतरना की सरकार ये जबरजस्ती सबको खिला रहे हैं हमने इसके खिलाफ मुकत्मा किया हुआ बारत सरकार में बारत सरकार के विरुद्ध हमने सुप्रिम कोट में मुकत्मा किया हुआ ये जो जबरजस्ती सबको आयोडीन युक नमक खिला रहे हैं ये बहुत ही खराब है में आयोडीन युक्त नमक 20 साल पहले बैन कर दिया गया कारण उसका क्या इन सभी देशों में आयोडीन युक्त नमक खाने से एक गंबीर बीमारी आई जिसका नाम है नपुन सकता इंपोटेंस है तो वहां के देख्यानिकों ने रिसर्च करके रिपोर्ट दिया कि इंपोट नमक भारत आगया और भारत में सब को जबरजस्ती खिला रहे तो हमने मुकदमा किया है सरकार के खिला तो एक दिन क्या हुआ कि भारत सरकार का एक अधिकारी वह आया अदालत में मुकदमा होता है न तो आना पूरता है तो हमने एक दिन उसको पूछ लिया कि भाई तुम तो बच्चे पैदा होना अपने आप कम हो जाएगे तो बारत की समस्या का परियार समानान हो जाएगे ऐसी हराम फोर सरकार है इसलिए मेरी आपको छोती सी मिलनती है कि आप यह आयोडी नमक बिल्कुल मत लाइएगा आप अपनमक लाईए तो वह सेदा नमक लाईए पत्थर वाला या तो काला नमक लाईए नहीं तो क्रिस्टल फॉम का जो नमक आता हो लाईए उसको धोकर और पूटकर पीसकर पाउडर बनाके उसको व्क युँग में लाईए बाजार से पैकिक में बन जिस पर लिखा है आयोडाइस वह कभी मतलए और मैं आपको एक महिती देता हूं कि आप बोलेंगे कि घेंगा रोग हो जाएगा ज्वाइकर हो जाएगा कभी नहीं होता मैंने आज तक आयोडीन नमत करक्का या मुझे घेंगा नहीं नहीं था किसी को नहीं क्यों इχता गएगा मैं आप्को बताता हु कि जरूरत जितनी हमारे शरीत को है उतनी आयोडी सभी । होती है यह तूर की दाल है मुंगी दाल influenced मॉरीस की दाल है सब нашем हरे पत्ते की सभी सभी में आयोडीन है गाजर में और जमीन के अंदर से जतनी सब्जिया निकलती है लिख जीवन में जो भी हम बोजन कर रहे हैं जादातर भोजफ़ार्धों है लिख बाहर से आयोडीन देने की कोई गरज और जरूरत नहीं है ये जबर्जस्ती सरकार में अभ्यान चला रखा और इस अभ्यान के पीछे दो उद्देश हैं एक तो भारत में बड़े पैमाने पर लोग में नफुन सकता लागा ताकि लोग संख्या कम हो दूसरा उद्देश ये है कि पंद्र पैसे किलो के नमक को साथ रूपए किलो हैं है आप खुशी से लुटवा रहें प्योड़ी है आपको ये माइप नहीं कि नहीं है कि इन अचयकंती सरीर को कोई गरज और जुरूरत नहीं है लेकिन अगर अत्रिक आयोडीन शरीर में आ जाए तो नपुन सकता आ जाते हैं, यह पक्का है, इसलिए आप अपनी जीवन को सुरक्षित रखना चाहते हैं, तो आयोडीन नमक बिल्कुल बन कर दीजे, साधा नमक लाइए, वही खिलाइए, तो नमक कौन सा खाएंगे, तल स य затाय कर लीजे, वो सेना नमक सब जगे मिलता, पोड़ा महग आता बोली आओड लियाई, और एक नमक आता के बीयाओं यह पाकिस्तानी नमक नाम से मिलता हैं, लाहरी नमक के नाम से मिलता है, वो भी अच्छा है, नहीं तो प्रिस्टलäter लूहाला नमक, वो सब आओवंद यह देख फॉसी तिक आई वेग में पागवट सहिता में एक सूथ रहे हाई ब्ल्डप्रेशर के लिए और लो ब्लड्प्रेशर के लिए संस्कृत में तो सूथर में ऐसा लिखा हुआ है कि जिनको high blood pressure है उच्छ रखत दबाओ उनको समुद्र इसनान करना चाहिए अब 40 गाओं में समुद्र कहां से आएगा इसनान करने के तो इसलिए मैंने आपको सरल करके बता दिया कि आप पानी को जब इसनान कर रहे हैं तो उसमें नमक मिला दीजे समुद्र तयार हो गया समुद्र कहां माने है नमक का पानी तो बाल्टी का पानी है उसमें नमक मिला दीजे समुद्र तयार हो गया इस पानी से स्नान करें, तो ये high blood pressure की सबसे अचूख, सबसे सरन, सबसे अच्छी डवाए, high blood pressure के किसी भी मरीज को नमक मत खिलाए, नमक के पानी का इसनान करें, और low blood pressure के किसी भी मरीज को नमक खिलाए ज्यादा से ज़ाए, कम से कम आपको महीने बर तो नहाई सकते हैं, बीच में 5-7 दिन break करके फिर महीने बर नहाई सकते, break करके तीन बार एक एक महीने नहाई सकते,